खबर हम जौनकारी आ रहे हैं इस वक्त की सामने बड़ा अपडेट आपको बता दे इस वक्त का कॉंग्रेस विधायक दल की एहम बैठक हुई वहिपूर विस्यम हुड़ा की अध्यक्ष्टा में इस विधायक का आयोजन किया गया था बताना सहेंगे कि इस वैठक के दौरान कई एहम मुद्दों पर चर्चा भी की गई है और बैठक के बाद हुजा ने प्रेस कॉंफरेंस भी की तो इस वक्त की एहम जौनकारी आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस विधायक दल की एहम बैठक हुई लावनों के समर्थन में भूपेंद्र हुजा ने बयान भी दिया 맛있 distint रमंतर पर समर्थन देने पहुचेंगे कॉंग्रेसी कारकर्टा Перहोडा का कहना है कि हम भूपेंद्रियों के साथ हैं और उनको हमारा पूरा समर्थन है, खिलाडियों ने देश का नाम रोशन किया है, इसलिए हम उनका साथ देंगे और खिलाडियों को नयाय मिलना ही चाहिए तो हुडा का ये बयान सामने आया है, वही कॉण्वरिस विधायक दल की एहम बैठक हुई और इसलिए बैठक में पूर्व सियम, हुडा ने तमाम मुद्वों पर चर्चा की है, कई एहम मुद्वों पर बात चीत हुई, चर्चा हुई मन्थन हुआ और बैठक के बाद हुडा ने प्रेस कॉंफरेंस भी की, प्रेस कॉंफरेंस करते हुए, उन्होंने कहा कि पहलवानों के समर्थन में है कॉंग्रिस पार्टी और खिलारियों के समर्थन में है कॉंग्रिस, तमाम कॉंग्रिसी कार करता खिलारियों को समर्थन देने के लिए प्रेस कॉंफरेंच के दौरान उन्हों है कि खिलाडियों ने देश का नाम रोशन किया है, इसलिए हम उनका साथ देंगे, खिलाडियों को न्याय मिलना ही चाहिए तो कॉंग्रेस विधायक दल की बैठक में ये तमाम चर्चा हुई और कॉंग्रेस विधायक दल की एहम बैठक हुई थी जिसमें ये तमाम बाते की गई है तो बताना क्रहेंगे कि कई एहम मुद्धों पर बैठक में चर्चा हुई है और बैठक के बाद हुडा की प्रेस कॉन्फेंस भी हुई पहलवानों के समर्थन में बोले हुडा और खिलारियों के समर्थन में कॉंग्रेस है ऐसा भी उन्होंने बयान दिया जुंतरमंतर पर समर्थन देने पहुचेंगे कॉंग्रेसी कारकरता और हर्याना कॉंग्रेस विधायक धरने में पहुचेंगे 13 मई को सुभा 11 बज़े धरने में शामिल होंगे